साथ्यों, कोरोना से हमारी लडाई आत्मविश्वास और आत्म दिर्भरता की रही है इस मुश्किल लडाई से लडने के लिए हम अपने आत्मविश्वास को कमजोर नहीं पढ़ने देंगे ये प्राण हर भारतिये में दिखाई दिया है संकट कितना ही बड़ा क्यों नहीं देर स्वास्चों ने कभी आत्मविश्वास खोया नहीं जब भारत में कोरोना पहुचा तब देश में कोरोना टेस्टिंग की एक ही लेव थी हमने अपने सामर्थ पर विश्वास रखा और आज 23 सो से ज़्यादा लैप्स का नेटवर्क हमारे पास है शरुआत में हम मास्क, पिपी ए कीट, टेस्टिंग कीट्स, वेंटी लेटर्स जैसे जरूरी सामान के लिए भी विदोशों पर निर्भर थे आज इन सभी सामानों के निर्मार में हम आत्म निर्भर हो गए हैं और इनका निर्याद भी कर रहे हैं आत्म विश्वास और आत्म निर्भरता की इसी ताकत को हमें टीका करण के इस दौर में भी ससक्त कर रहा है साथियों महान तेलुगु कभी स्री गुराजाडा अप्पाराव गुराजाडा अप्पाराव ने कहा था सौन्त लाभं कौन्त मानुकू सौन्त लाभं कौन्त मानुकू पवरु गुवाडिकी तोडु पाडवोय देश मंटे मट्टी कादोई देश मंटे मनुष लोय यानि हम दूसरों के काम आयें ये निस्वार्थ भाव हमारे भीतर रहना चाहिए राष्ट सिर्मित्ती पानी कंकड पत्तर से नहीं बनता बलकि राष्ट का अर्थ होता है हमारे लोग कोरोना के विरूद लड़ाई को संपुर्ण देश ने इसी भावना के साथ लड़ा है आज जब हम बीते साल को देखते हैं तो एक व्यक्ति के रूप में एक परिवार के रूप में एक राष्ट के रूप में हमने बहुत कुछ सीखा है बहुत कुछ देखा है जाना है समझा है आज भारत जब अपना टीर काकरण अभ्यान शुरू कर रहा है तो मैं उन दिनों को भी याद कर रहा हूँ कोरोना संकड का वो दौर जब हर कोई चाहता क्या कि कुछ करें लेकिन उसको उतने रास्ते नहीं सूसते थे सामान्य तोर पर बिमारी में पूरा परिवार बिमार व्यक्ति की देखभाल के लिए जुड जाता है लेकिन इस बिमारी ने तो बिमार को ही अकेला कर दिया अनेकों जगह पर छोटे छोटे बिमार बच्चों को मा से दूर रहना पड़ा मा परेशान रहती थी मा रोती थी लेकिन चाकर भी कुछ कर नहीं पाती थी बच्चे को अपनी गोद में नहीं ले पाती थी कहीं बुजुर्ग पिता अस्पतान में अकेले अपनी बिमारी से संगर्स करने को मजबूर थे संतान चाहकर भी उसके पास नहीं जा पाती थी जो हमें छोड़ कर चले गए उनको परंपरा के मुताबिक वो बिदाई भी नहीं मिल सकी जिसके वो हकदार थे जितना हम उस समय के बारे में सोते हैं मन सिहर जाता है उदास हो जाता है लेकिन साथियों संकर के उसी समय में निराशा के उसी बातावरन में कोई आशा का भी संचार कर रहा था हमें बचाने के लिए अपने प्राणों को संकर में डाल रहा था हमारे डॉक्टर नर्स परामेडिकल स्टाफ एम्विलर्स ड्राइवर आशा वर्कर सभाई कर्वचारी पुलिस के साथ ही और दूसरे फ्रंट लाइन वर्कर्स उन्होंने मानवता के प्रती अपने दाइत्व को प्राश्मिता दी इन में से अधिकाउश तब अपने बच्चों अपने परिवार से दूर रहे कई कई दिन तक घर नहीं गए सेंक्रों साथी ऐसे भी है जो कभी गर वापस लोटी नहीं आपाई उन्होंने एक एक जीवन को बचाने के लिए अपना जीवन आहुत कर दिया इसलिए आज कोरोना का पहला टीका स्वास्थ सेवा से जूड़े लोगों को लगा कर एक तरह से समाच अपना रून चुका रहा है ये टीका उन्ह सभी साथों के प्रती कृतग्य राष्ट की आदरांजली भी है भाईगों और भेनों मानव इतिहास में अनेक विपनाय आई महमारी आई बीशन युद्ध हुए लेकिन कोरोना जैसी चुनवती की किसी ने कलपना नहीं की थी ये के ऐसी महमारी थी जिसका अनुभाव ना तो साइंस को था ना ही सोसाइटी को था तमाम देशों से जो तश्वीर आ रही थी वो खबर आ रही थी वो पूरी दुनिया के साथ साथ हर भारतिये को विचलित कर रही थी ऐसे हालात में दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्ट्स भारत को लेकर तमाम आशंकाएं जता रहे थे लेकिन साथियों भारत की चीज़ बहुत बड़ी आबादी को हमारी कमजोरी बताए जा रहा था उसको ही हमने अपनी ताकत बना दिया भारत ने संबेदन सिल्टा और सहबागीता को लड़ाई का आधार बनाया भारत ने 24 सो घंटे सतक रहते हुए हर गटना का मर्ज़ पर नजर रखते हुए सही समय पर सही फैसले लिए 30 जनवरी को भारत में कोरोना का पहला मामला मिला लेकिन इसके दो सब्ता से भी पहले भारत एक हाई लेवल कमिटी बना चुका था पिछले साल आज का ही दिन था जब हमने बाकैदा सर्वेलान सुरू कर दिया था 17 जनवरी 2020 वो तारिक थी जब भारत ने अपनी पहली एडवाईजरी जारी कर दी थी भारत दुनिया के उन पहले देशों में से था जिसने अपने एरपोर्स पर यात्रियों की स्क्रीनिंग शुरू कर दी थी साथियों कोरोना के खिलाब लड़ाई में भारत ने जैसी इच्छा शक्ति दिखाई है जो साहस दिखाया है जो सामुहिक शक्ति का परिचे करवाया है वो आने वाली अनेग पीडियों के लिए प्रेना का काम करेगा यात कीजिए जनता कर्फियों कोरोना के विरूत हमारे समाज के सैयम और अनुसाचन का भी परिक्षन था जिसमें हर देश वासी सफल हुआ जनता कर्फियों ने देश को मनोवज्यानिक गुरुप से लौकडाउन के लिए तयार गिया हमने ताली थाली और दिया जला कर देश के आत्म विश्वास को उंचा रखा साथियों कोरणा जैसे अंजान दुश्मन जिसके एक्षन रियक्षन को बड़े बड़े सामर्थमान देश नहीं भाप पा रहे थे उसके आक्रमन उसके संक्रमन को रोकने का सबसे प्रभावी तरीका ही यही था कि जो जहां है वो वही रहे इसलिए देश में लॉकडाउन का फैसला भी किया गया यह निर्णे आसान नहीं था इतनी बड़ी आबादी को घर के अंदर रखना असंभाव है इसका हमें एसास था कर दो